मजा नहीं आया। नमस्कार मित्रों, Sai Excellent Coaching के YouTube channel में एक बार आपका पुनः स्वागत है। Topic wise complete and deeply study के लिए Sai Excellent Coaching के YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, शेयर कर लें। आज का आपका current affairs का सेशन है और आज के आपके इस current affairs के सेशन में आज हम महत्वपूर्ण विषय के साथ आए हैं और आज का महत्वपूर्ण विषय है आपका कोविड नाइनटीन। तो आज का जो आपका टॉपिक है वो कोविड नाइनटीन से संबंधित क्वेश्चन कितने किस तरह से बनते हैं, आज हम उन सभी क्वेश्चंस की बात यहां पर करेंगे। तो सबसे पहले तो आपको बताएंगे किन किन बिंदुओं पर चर्चा करेंगे, उन बिंदुओं की बात करते हैं। तो पहली बात करते हैं कि इस कोविड नाइनटीन का नाम कैसे रखा गया, कैसे इसके नाम की शुरुआत हुई, कहां से ये बात स्टार्टिंग हुई। तो एक्चुअल में जब इस वायरस की सूक्ष्मदर्शी के द्वारा इस वायरस की सतह को देखा गया तो इस वायरस की सतह पर क्राउन की तरह एक स्पाइक्स की सीरीज बनाई, स्पाइक्स जैसी सीरीज दिखाई दी। तो ये सीरीज जो दिखाई दी तो इस क्राउन की तरह जो सीरीज थी वो सीरीज के कारण ही इसका नाम क्राउन रखा गया और क्राउन के बाद इस क्राउन से ही शब्द बना आपका कोरोना। तो ये जो सीरीज दिखाई दी, जब इसको इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी के द्वारा देखा गया तो क्राउन की तरह इसकी स्पाइक सीरीज के कारण ही इसका नाम कोरोना रखा गया। एक्चुअल में ये पहले कभी भी नहीं देखा गया, ये इकलौता था, अकेला था इस तरह का, इसीलिए इसके नाम के आगे नोवेल शब्द जोड़ दिया गया। तो नोबल शब्द जो जोड़ा गया तो उस नोबल का मतलब या नोवेल का मतलब है यूनिक, तो नोवेल शब्द इसीलिए इसके आगे जोड़ दिया गया। अर्थात जब पहले कभी नहीं तो पहले कभी भी नहीं के कारण इसके नाम के आगे नोबेल रख दिया। डब्ल्यू एच ओ ने चूंकि ये सन उन्नीस में खोजा गया इसलिए यहां पर इसके को से और इसके बिल से मिलाकर के इसका नाम कोविड रख दिया गया। तो एक्चुअल में यहां के को से यहां के वी से मिलाकर के इसका नाम डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइनटीन रख दिया, क्योंकि इसकी खोज 2019 में हुई। तो सबसे पहला बिंदु नाम पर चर्चा कर रहा हूं। अब बात करते हैं तो समझ में आ गया होगा कि कहां से इसका नाम आज जो कोविड नाइनटीन कोरोना वायरस, तो कोरोना शब्द की उत्पत्ति क्राउन से हुई। और क्राउन क्यों? क्योंकि जब इसको इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी के द्वारा देखा गया तो इसकी स्पाइक्स की तरह इसकी सीरीज दिखाई दी, तो क्राउन की तरह से शब्द बना कोरोना। अब बात करते हैं दूसरा बिंदु कि इसकी उत्पत्ति कहां हुई। तो अब दूसरे बिंदु पर चर्चा करते हैं, इसकी उत्पत्ति की चर्चा करते हैं। आज का सेशन आपको पता लग ही चुका कि कोविड नाइनटीन से संबंधित हम क्वेश्चन आंसर की बात करेंगे। तो सबसे पहले आपने नाम पर चर्चा कर ली। नाम पर चर्चा करने के बाद अब हम इसकी दूसरा उत्पत्ति पर चर्चा कर रहे हैं कि इसकी उत्पत्ति कहां हुई। तो देखते हैं भाई, इसकी उत्पत्ति सब जानते हैं कि चीन के वुहान प्रांत में इसकी उत्पत्ति हुई। आप जानते हैं कि एक्सीलेंट टॉपिक वाइज को जाना जाता है, यहां रटने की बात नहीं है और क्वेश्चन तो ऐसे ही उठेंगे। क्वेश्चन उठ सकता है कि कोविड नाइनटीन का नामकरण करने वाला कौन सी संस्था थी, चार विकल्प आ जाएंगे, यूनिसेफ, चीन, डब्ल्यू एच ओ, यूनेस्को। तो पता है आपको तो उत्तर दे दोगे, पता नहीं है तो उत्तर देने में आप असमर्थ होंगे। और आज प्रत्येक कंपटीशन में निगेटिव मार्किंग है, तो इसलिए आप जानते हैं कि निगेटिव मार्किंग में हमें बहुत ही ज्यादा ध्यान रखना होता है। तो कोविड नाइनटीन की उत्पत्ति वुहान प्रांत में हुई थी और कोविड नाइनटीन की उत्पत्ति वुहान प्रांत चीन में हुई थी। तो उत्पत्ति के बारे में पता लग गया एक्चुअल में कि जो ये जो कोरोना जिससे आज पूरी दुनिया महामारी, तो डब्ल्यू एच ओ ने इसे एक महामारी का रूप जनवरी में घोषित किया और भारत में पहला केस 30 जनवरी को प्राप्त हुआ था। तो भारत में पहला केस उत्पत्ति वुहान प्रांत चीन, और भारत में पहला केस कब प्राप्त हुआ? तो भारत में पहला केस 30 जनवरी को पॉजिटिव पाया गया।
तो भारत में उत्पन्न कब हुआ भाई साहब? तो 30 जनवरी को। तो ये थी बात आपकी दूसरे टॉपिक की, उत्पत्ति की। अब अगली बात शुरू करता हूं उत्पत्ति के बाद कि ये किस प्रकार का वायरस है और किस तरह से और कौन-कौन से क्वेश्चन इससे संबंधित आपके बनते हैं, तो उन सभी बिंदुओं पर अभी हम लोग चर्चा करने वाले हैं। दूसरा टॉपिक देखते हैं साहब इसका कि और कौन-कौन से बिंदु इससे उठते हैं आपके, तो उन समस्त बिंदुओं पर चर्चा करते हैं जो जो बिंदु इससे उठते हैं। देखिएगा कि अगली बात करते हैं कि पहली बार कोरोना वायरस, ये कोरोना वायरस और कोविड नाइनटीन दोनों अलग-अलग हैं। कोरोना परिवार है, कोरोना वायरस तो पहले भी जो कि सार्स की तरह था, जो मनुष्य के श्वसन तंत्र को प्रभावित करता था। तो अगर क्वेश्चन आता है कि पहली बार कोरोना वायरस के बारे में कब पता लगा था, तो आपको बता दिया जाए कि पहली बार इस दुनिया में कोरोना वायरस के बारे में, कोरोना वायरस की जानकारी इस विश्व को सन 1960 में हुई थी। लेकिन कोविड नाइनटीन इसी फैमिली का है, वो अलग है। तो फिर से समझ में आया कि पहली बार कोरोना वायरस की जानकारी कब हुई, 1960 में हुई थी। अब बात करते हैं कि दूसरा प्रश्न यहां बनता है कि आखिरकार दूसरा इसका नाम कोविड नाइनटीन जो डालने का कारण था, तो क्राउन स्ट्रक्चर होने के कारण इसका नाम आपका कोविड नाइनटीन पड़ा। तो क्राउन स्ट्रक्चर होने के कारण इसका नाम आपका कोविड नाइनटीन किसके द्वारा, डब्ल्यू एच ओ, इसके बारे में हमने बता दी थी। तो अब हम तीसरे बिंदु पर चर्चा कर रहे हैं इसकी सामान्य जानकारी के बारे में। अब सामान्य जानकारी की बात चल रही है इस समय। अब हम बात करते हैं इससे फिर आपका क्वेश्चन आता है कि कोरोना वायरस आखिरकार है क्या। तो अब हम बात करते हैं कि कोरोना वायरस क्या है, इस पर बात करता हूं। वैसे हालांकि आप सब जो है अखबार के टीवी के माध्यम से खूब सुन रहे हैं, लेकिन आज इस चैनल में जो आप पढ़ रहे हैं वो ओनली कंपटीशन के लिए पढ़ रहे हैं कि ताकि कंपटीशन में किस तरह के क्वेश्चन इससे उठाए जा सकते हैं। तो जिस तरह के क्वेश्चन इससे उठाए जा सकते हैं कंपटीशन में, उसकी बात मैं यहां पर करूंगा। एक्चुअल में कोरोना वायरस क्या है, तो यहां पर दो तरह से क्वेश्चन उठा सकता है कि एक तो कोरोना वायरस जो है वो वायरस की बड़ी फैमिली है, इस फैमिली का ही एक वायरस है कोविड नाइनटीन। तो कोरोना वायरस क्या है, वायरस की एक बड़ी फैमिली है और इसी में एक निडो वायरस, वायरस के जब टाइप है तो निडो वायरस प्रकार का है।
तो कोरोना वायरस का, कोरोना वायरस का वायरस की फैमिली में से कौन सा टाइप है? तो ये जो टाइप है वो निडो वायरस का एक प्रकार है। तो कोरोना वायरस कैसा है? निडो वायरस का एक प्रकार है। ये बात समझ गए, कोरोना वायरस क्या है? वायरस की एक बड़ी फैमिली है और निडो वायरस है, और इसको डब्ल्यू एच ओ के द्वारा कोविड नाइनटीन नाम दिया गया। तो ये नाम किसके द्वारा दिया गया? डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन, विश्व का स्वास्थ्य के मामले में सबसे बड़ा अंतरराष्ट्रीय संगठन, जो कि ईनी, यूएनओ का एक संगठन है। अब बात करते हैं कि कोरोना वायरस का पहला केस कहाँ मिला था, तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कोरोना वायरस का पहला केस कहाँ मिला था? तो कोरोना वायरस, क्योंकि अब उत्पत्ति और नाम के बाद जानकारी के बारे में बात कर रहा हूं, तो अब आपका अगली बात बता रहा हूं कि कोरोना वायरस का पहला केस इस पूरी दुनिया में कहां मिला था। तो सबको जानकारी है, आजकल तमाम आप देख रहे हैं कि कोरोना वायरस का पहला केस वुहान चीन में मिला था। अब बात करते हैं कि इसके बाद अगली बात आती है कि कोरोना वायरस किस बीमारी के कारण होता है। यहां पर एक बात और है कि कोरोना वायरस जो है किस बीमारी का कारण होता है। तो यहां पर किस बीमारी का, जो कोरोना वायरस से बीमारी है उस बीमारी का नाम क्या है, ये देखिए। अब आप कहते हो कोरोना पॉजिटिव आ गया, तो कोरोना की तो वास्तव में कोई पॉजिटिव होना, तो कोरोना पॉजिटिव हुआ तो उसको बीमारी कौन सी हुई? मान लो मलेरिया ने काट लिया। जैसे आप लोग देखते हो कि भाई आपने पढ़ा कि इस वायरस से ये बीमारी होती है, इस वायरस से ये बीमारी होती है, इस जीवाणु से ये बीमारी होती है। ऐसे ही अब बात करते हैं यहाँ पर आपकी अगली जानकारी देता हूं कि कोरोना वायरस जो है वो किस बीमारी का कारण होता है। तो कोरोना वायरस से बीमारी, तो कोरोना वायरस से जो बीमारी है वो कौन सी बीमारी है? तो इससे मुख्यतः दो बीमारी है भाई साहब, एक का नाम है मर्स और एक का नाम है सार्स। तो एक बीमारी तो मर्स है और दूसरी बीमारी सार्स है। और ये जो मर्स और सार्स हैं, ये दोनों ही अगर हम देखें तो आप देखेंगे कि मर्स और सार्स ये दोनों ही जो बीमारियां हैं, ये दोनों बीमारियां व्यक्ति के लिए श्वसन तंत्र को प्रभावित कर देती हैं और दोनों ही बीमारियां श्वसन तंत्र यानी कि मनुष्य की फेफड़े के लिए पूरी तरह से जो है डैमेज कर देती हैं। अब बात करता हूं कि मर्स और सर्स है क्या, तो देखिएगा मर्स को कहा जाता है, जो आपकी मर्स है जिसको एम ई आर एस और एस ए आर एस, तो दोनों के बारे में समझाता हूं आपको अभी मैं। मर्स और सार्स बात करता हूं सबसे पहले मर्स की। एम ई आर एस क्या है? तो एम ई आर एस आपका Middle East respiratory syndrome, Middle East respiratory syndrome, इसका नाम दिया गया है मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। और दूसरा आपका जो सर्स है, सार्स बीमारी है, इसको कहा गया है severe, S E V R E severe acute, A C U T E acute respiratory syndrome, respiratory syndrome. ये दो प्रकार की बीमारियां इस कोरोना वायरस से होती हैं। तो प्रश्न आएगा कि कोरोना वायरस से निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी होगी या होती है, तो मर्स और सार्स एग्जाम में इसका फुल फॉर्म भी पूछ सकता है। मर्स की फुल फॉर्म है मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम और सार्स की फुल फॉर्म है severe, S E V E R E, severe acute respiratory syndrome. तो ये इससे होने वाली बीमारियां हैं। तो समझ में आ गया। अब सामान्य जानकारी की बात चल रही है इस समय। अब बात करता हूं कि नोवेल जो नोवेल कोरोना वायरस है उसके लक्षण क्या हैं। तो उसके लक्षण में क्वेश्चन आ सकता है, विकल्प दे सकता है, चार विकल्प दे सकता है। नंबर एक बुखार, नंबर दो खांसी, नंबर तीन सांस की तकलीफ, नंबर चार उपयुक्त सभी। तो फिर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है, उत्तर दे देंगे। तो यहाँ पर तीन प्रकार होते हैं, बुखार, खांसी और सांस लेने में तकलीफ। तो इस तरह से ये आपकी थी सामान्य जानकारी कोरोना वायरस से संबंधित। और अब बात करते हैं कि भारत सरकार ने इसके लिए क्या-क्या जानकारी और क्या-क्या हम सबको बचाव के लिए किया है। तो आपको देखे होंगे आप इस समय आरोग्य सेतु, ये सेतु, वो सेतु और इसके अलावा तमाम प्रकार के मोबाइल है, पर क्वेश्चन वहां से भी उठ सकता है, क्योंकि इस समय आप इस सेशन में कंपटीशन के तौर पर पढ़ रहे हैं, आप अखबार और मीडिया वाली खबरें नहीं पढ़ रहे। तो, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन आएगा वो ये नहीं पूछा जाएगा कि संभल में कितने केस किस तारीख को निकले या फिर दिल्ली में कितने केस किस तारीख को निकले। यहाँ पर क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे, कंपटीशन का मतलब एक स्टैंडर्ड होता है और वो यूनिवर्सल होता है और वो यूनिक होता है, अर्थात उसका क्वेश्चन चाहे वो कैंडिडेट बंगलुरु में बैठा हो वो भी वही उत्तर दे और जो दिल्ली में बैठा है वह भी वही उत्तर दे। तो इस तरह के क्वेश्चन कंपटीशन में रखे जाते हैं। अगली बात करते हैं, अब हमारी भारत सरकार ने इस कोविड नाइनटीन से कौन-कौन से मोबाइल ऐप किस लिए लागू किए हैं और कौन-कौन से मोबाइल ऐप बनाए गए हैं, अब हम उनके बारे में बताते हैं। तो अब देखते हैं आपका बचाव के लिए भारत सरकार ने कौन-कौन से कार्य किए हैं, उन सब की बात शुरू करते हैं। तो आज का टॉपिक कोविड नाइनटीन और तीसरा बिंदु समाप्त हुआ जानकारी, और अब हम चौथे बिंदु पर चर्चा करते हैं भारत सरकार के विभिन्न प्रकार के जो मोबाइल ऐप भारत सरकार ने बनाए हैं उनकी बात अब हम शुरू करते हैं। तो देखते हैं कौन-कौन सी मोबाइल ऐप बनाए हैं भारत सरकार ने, उनसे देखते हैं। नंबर एक, पहला आएगा कि भारत सरकार ने Aarogya Setu app, Aarogya Setu mobile app किस लिए लॉन्च किया है? तो कोविड 19 के लक्षण को ट्रैक करने हेतु। तो कोविड 19 के लक्षण को ट्रैक करने हेतु आप देखते हैं, जब आप Aarogya Setu app mobile download करते हैं तो इसमें आपसे कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं। इसमें प्रश्न पूछे जाते हैं, क्या आप पंद्रह दिन में कहीं से बाहर से आए हैं? क्या आप पंद्रह दिन पिछले सप्ताह से कहीं बाहर गए हैं? पूछा जाता है, क्या आपको किसी प्रकार की अन्य बीमारी है? इसमें पूछा जाता है, क्या आपको खांसी, तकलीफ जैसी लक्षण या सांस लेने में तकलीफ है? पूछा जाता है, क्या आपके करीब में कोई कोरोना पॉजिटिव मिला है? अब एक्चुअल में देखिए, बहुत ही सीधा सा मतलब है, हमसे आज से नहीं प्राचीन काल से इस बात को कहते चले आ रहे हैं ऋषि मुनि कि आपको शिक्षित होना पड़ेगा। शिक्षित का मतलब क्या है? तो पढ़े लिखे होना और शिक्षित होना, इनमें अंतर होता है। आज हम पढ़ लिख तो रहे हैं, हम सब ये चाहते हैं 95% मार्क्स आए, सब चाहते हैं हम मेरिट में आ जाएं, सब चाहते हैं हम नौकरी लग जाए, सब चाहते हैं हम अधिकारी बन जाएं, लेकिन जिंदगी जीना कोई नहीं चाहता। सबकी एक ही चाहत होती है, हम पढ़ लिख करके पूछा जाता है, मैं तमाम लोगों से पूछता हूं कि आप पढ़ लिख कर क्या करोगे? बोले साहब नौकरी करेंगे। नौकरी करके क्या करोगे? कि साहब खूब पैसा कमाएंगे। बस एक ही उद्देश्य मैं जीवन सिमट कर रह गया है। जबकि शिक्षित होने का तात्पर्य है कि हम सही को सही, गलत को गलत, स्वयं को दूसरों को खतरे में कभी न डालें। अब भारत में मोबाइल ऐप ही लोगों ने केवल आठ परसेंट ने डाउनलोड किया है अब, और इसके बाद उस पर जानकारी भी सही नहीं दी। जब जानकारी सही नहीं दी तो वही पुलिसकर्मी या डॉक्टर्स ये सब नहीं आएंगे। भारत के अंदर फिर भी बहुत ज्यादा स्थिति सही है। चीन के अंदर लोगों को अस्पताल तक पहुंचाया ही नहीं गया। जो व्यक्ति जहां रह रहा था सरकार ने वहीं ताला डलवा दिया। जब मर गया तो बदबू आने लगी, पड़ोसियों ने फोन किया, साहब इस घर से बदबू आ रही है। पता लगा गए और उसको उठा के ले गए और रात में हजारों डेड बॉडीज इलेक्ट्रिक शवदाह गृह में जला दी गई। कम से कम भारत के अंदर इस समय यूपी हंड्रेड और तमाम सरकार जो है, कोई भी कहीं आता है बेचारे डॉक्टर्स उसको जो है स्कैनिंग करके अस्पताल ले जा रहे हैं, कितना अपने आप को जोखिम में डाल रहे हैं। चीन के सरकारी लोगों ने, चीन की सरकार ने अपने आप को जोखिम में डाला ही नहीं, मरी सारी पब्लिक मरी। तो मोबाइल ऐप किस लिए था? कोविड नाइनटीन लक्षण को ट्रैक करने हेतु कि अगर कोई लक्षण है तो आप उस पर बताइएगा। चलिए साहब, दूसरा आता है कि कोविड नाइनटीन जो मोबाइल ऐप है वो किसके लिए है। तो एक ये इधर मैं मोबाइल ऐप लिख रहा हूं और उधर क्वेश्चन आएगा आपसे कि ये ऐप किस लिए सरकार ने बनाया था। तो सेल्फ डिक्लेरेशन, डिक्लेरेशन, तो सेल्फ डिक्लेरेशन के लिए कि आप अपना स्वयं डिक्लेरेशन करें कि वही आप को स्वयं में कैसा फील हो रहा है, कहीं आप में कोई लक्षण तो नहीं है, कहीं आपके पड़ोस में तो लक्षण नहीं है, कहीं आप किसी ऐसे व्यक्ति से तो मिलकर नहीं आए हैं जिसमें कोई लक्षण ऐसा दिखा था। तो सेल्फ डिक्लेरेशन के लिए कोविड नाइनटीन ऐप बनाया था। अभी सरकार ने एक और नया ऐप बनाया जिसका नाम रखा क्वारंटाइन। तो C O R O N T I N E quarantine app बनाया। और फिर प्रश्न आता है ये क्वारंटाइन ऐप किस लिए बनाया गया था? कोविड नाइनटीन महामारी रोकने हेतु। कोविड नाइनटीन महामारी रोकने हेतु, यानी कि ये इसलिए बनाया गया था कि ताकि अगर हमें कोई लक्षण है तो तुरंत हम अपने आप को कैसे क्वारंटाइन करें, कैसे हम अपने आप को ऐसे सुरक्षित करें और उस सुरक्षा में क्या-क्या हमें लेना चाहिए ताकि हमारी वजह से कोई दूसरा जोखिम में ना पड़े। अब आप देखिए, अभी आज मैंने अखबार में पढ़ा कि एक व्यक्ति को कहीं पॉजिटिव मिला उसकी फैमिली में और लिहाजा उसकी मृत्यु हो गई और उसके बाद उसके परिवार वाले घर का ताला लगा करके कार से भाग रहे थे, पुलिस वालों ने पीछे जाकर पकड़ा, तब जाकर के एक मुरादाबाद के टीएमयू के बड़े हॉस्पिटल में उनको भर्ती कराया। क्यों भाई साहब, आप तो खतरे में ही हो, अब आप जहां जहां जाओगे, किसी होटल में रुकोगे, रिश्तेदार कहाँ रुकोगे, आप किसी रिश्तेदार के यहाँ रुकोगे तो रिश्तेदार को खतरे में डालोगे, आप कहाँ रुकेंगे? रास्ते में से कहीं आपको प्यास लगेगी, पानी की बोतल लेंगे, आप उसे खतरे में डालेंगे, तो क्या फायदा। तो सरकार जब तो ये था क्वारंटाइन ऐप जिसका मुख्य मकसद था कि आप अगर लक्षण से ग्रसित हैं तो आप जो है कोविड नाइनटीन महामारी को रोकने के लिए ये बनाया गया। इसके बाद आपका एक और ऐप बनाया सरकार ने, कोविड केयर। ये सब याद रखने पड़ेंगे और 2021 तक जितने पेपर होंगे उनमें से बता दूं कि दिसंबर 2021 और 22-23 तक की बात कर रहा हूं कि 22-23 तक कोई भी पेपर होगा, एक आध ही पेपर ऐसा होगा जिस पेपर में कोविड नाइनटीन के टॉपिक से एक क्वेश्चन ना रखा जाए, रखा जाएगा, अवश्य रखा जाएगा, वो रखा कैसा भी जा सकता है। तो देखिएगा अगला ऐप बता रहा हूं कोविड केयर। तो अगला क्वेश्चन आएगा कि कोविड केयर ऐप किसके लिए था? तो ये कोविड 19 से मुकाबला हेतु। अब आप देखिए कि कितने जो है सिमिलर हैं कि आप इनको रट भी नहीं सकते भाई साहब। तो बस क्या करना है, केयर, केयर का मतलब मुकाबला, केयर का मतलब सुरक्षा, तो मुकाबला करने हेतु, तो कोविड 19 से मुकाबला करने हेतु, कोविड 19 से मुकाबला करने हेतु भारत सरकार ने कौन सा ऐप जारी किया गया था? तो आपका उत्तर होगा भाई साहब कोविड केयर। तो कोविड केयर ऐप कोविड 19 से मुकाबला करने के लिए जारी किया गया था। आप तब तक मैं आप लोगों के प्रश्न बाद को उठाऊंगा, अंत के 10 मिनट आप लोगों को दूंगा और उसमें आपके प्रश्न उत्तर ही उठाऊंगा। तो जब भी कोई प्रश्न आपके मन में आता हो आप उसको टाइप करते रहिएगा, बाद को पढ़ूंगा मैं, ठीक है ना। तो कोविड केयर कोविड 19 से मुकाबला करने हेतु लगाया गया था। इसके बाद एक और पोर्टल बनाया सरकार ने, जिस पोर्टल का नाम रखा गया युक्ति पोर्टल, बाई यू के टी आई, युक्ति पोर्टल। तो अब क्वेश्चन आपका आएगा कि युक्ति पोर्टल किस लिए सरकार ने बनाया था? तो कोविड 19 से निपटने हेतु, कोविड 19 से निपटने हेतु कोविड 19 ऐप बनाया गया। फिर क्वेश्चन आएगा अगला, तो युक्ति पोर्टल किस लिए? कोविड 19 से निपटने हेतु। फिर से सुनिएगा कि कोविड 19 से निपटने हेतु सरकार ने कौन सा ऐप बनाया? युक्ति पोर्टल। कोविड 19 से मुकाबला करने के लिए कौन सा बनाया? कोविड केयर। कोविड 19 महामारी रोकने हेतु कौन सा बनाया? क्वारंटाइन ऐप। सेल्फ डिक्लेरेशन के लिए कौन सा है? कोविड 19 ऐप। और कोविड 19 के लक्षणों को ट्रैक करने हेतु आरोग्य सेतु मोबाइल ऐप। इस समय चौथे बिंदु पर चर्चा कर रहा हूं आज के current affairs के सेशन में। सबसे पहले मैंने इसके नामकरण के बारे में किया, कैसे इसका नामकरण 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 हुआ, कैसे इसकी सीरीज सीरीज बनी और उसके बाद उत्पत्ति कैसे हुई, भारत में कहाँ हुआ, कैसे क्या, और जानकारी दी इसके बारे में मैंने आपको कितने क्वेश्चन बन सकते हैं। और अब इसके बारे में मोबाइल ऐप के बारे में जानकारी दे रहा हूं। तो युक्ति पोर्टल समझ में आ गया कोविड 19 से निपटने हेतु। अगली बात शुरू करता हूं, क्योंकि इस 30 जनवरी को भारत में पहला केस मिला। इस 30 जनवरी के बाद भारत में आपका जो है क्या क्या भारत सरकार ने इसके लिए किया, कौन कौन से मोबाइल ऐप बनाए, इन सब की जानकारी अब आपको हम दे रहे हैं। तो अब देखिएगा अगली बात कि वास करो। तो अगला है मोबाइल ऐप जिसका नाम है वश करो, डब्ल्यू ए एस एच वश करो। यह भी एक मोबाइल ऐप है भाई साहब। तो डब्ल्यू ए एस एच वश करो, कोरोना महामारी की फेक न्यूज की जांच करने हेतु। तो क्वेश्चन आता है, आएगा कि कोरोना महामारी की फेक न्यूज की जानकारी हेतु कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया? तो उसका नाम है वस करो, ठीक है ना। फिर इसके बाद एक और ऐप बनाया गया जिस ऐप का नाम है आपका आयुष संजीवनी। तो अगला क्वेश्चन आता है कि आयुष संजीवनी ऐप किससे संबंधित है? इस समय आपको मोबाइल ऐप चौथे बिंदु के बारे में इस कोविड नाइनटीन टॉपिक चल रहा है इस समय आज के इस current affairs में। जो नए लोग हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, शेयर कर लें, ताकि और लोगों को भी, आपकी साथियों को, आपके मित्रों के मित्रों को, आपके रिश्तेदारों के मित्रों को भी जानकारी प्राप्त हो जाए, ताकि वो भी इससे लाभान्वित हो और उन्हें पता लगे। तो आयुष संजीवनी किसके लिए? कोविड नाइनटीन के आयुर्वेदिक पद्धति से उपचार हेतु। तो कोविड नाइनटीन की के आयुर्वेदिक पद्धति से, आयुर्वेदिक पद्धति से उपचार हेतु कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया? तो वो मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया जिसका नाम है आयुष संजीवनी। और इसके बाद आपका अगला एग्जिट ऐप, एक और ऐप बनाया गया जिसका नाम रखा गया एग्जिट ऐप। तो एग्जिट ऐप क्या के लिए था? अन्य राज्यों के लोगों के लिए जो अपने राज्य लौटना चाहते हैं, मतलब राज्यों में लौटने हेतु। जैसे कोई व्यक्ति किसी अन्य राज्य में फंसा हुआ है, वह अपने राज्य में जाना चाहता है, तो आपने देखा कि सरकार ने एक एग्जिट ऐप लागू किया, एग्जिट ऐप लॉन्च किया, जिसके मार्फत वह अपनी लोकेशन, अपनी जानकारी देगा और सरकार उसका बंदोबस्त करेगी कि वह अपने राज्य में कैसे लौटे। तो एक राज्य में फंसे हुए लोगों का लॉकडाउन में, लॉकडाउन में एक राज्य में फंसे हुए लोगों का दूसरे राज्यों में लौटने के लिए सरकार ने कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया? तो उस मोबाइल ऐप का नाम था आपका एग्जिट ऐप। तो एग्जिट ऐप समझ में आ गया। इसके बाद आपका अगला ऐप सरकार ने बनाया कोविड नाइनटीन से संबंधित, जिसका नाम था, ये पंजाब सरकार का ऐप है, कोवा पंजाब। तो कोवा पंजाब जो था नाम से स्पष्ट है, कोवा पंजाब, इसको चाहे तो वैसे तो हर प्रदेश में कोवा यूपी, कोवा पंजाब इस सब बनाया था, तो पंजाब में कोरोना वायरस के लिए रोकने हेतु, तो पंजाब में कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने हेतु ये ऐप बनाया गया, जिसका नाम है कोवा पंजाब। तो समझ में आ गया होगा। अब आपको विभिन्न प्रकार से सरकार ने कौन-कौन से मोबाइल ऐप बनाए थे, तो ये आपका चौथा जानकारी भी समाप्त हुई। और अब मैं आप लोगों के प्रश्नोत्तर उठाता हूं और देखता हूं कि आप लोगों ने कौन-कौन से कमेंट किए हैं, कौन-कौन सी जानकारी अभी आपको और आवश्यक है जो और आपको मिलनी चाहिए आज के सेशन में। तो आज का सेशन समझ में आ ही गया आपका क्या चल रहा है। आज का सेशन आपका चल रहा है कोविड नाइनटीन का टॉपिक आपका चल रहा है। Danish Fatima very good morning, Pooja Bharti, Umesh Rana, Rohit Chaudhary, Adesh Rana, Chhavi Rana, Danish Fatima. Spikes का मतलब होता है एक कुंडली type. Bobby Sagar good morning, Vikas Raghav good morning, Adesh Verma good morning, Suren Sharma math की क्लास की न्यू चल रही है, मैथ की क्लास आज शाम को पांच बजे आपकी स्टार्ट होगी और लेटेस्ट आपको कम्युनिटी पर, इस मोबाइल ऐप की कम्युनिटी पर जाकर के आपको विभिन्न लिंक और लिंक और आपको टाइम टेबल आज का पता लग जाएगा। आज से एक तारीख से जो नया टाइम टेबल है उसको आप देख लीजिए। सुरेंद्र शर्मा जी मोबाइल की कम्युनिटी पर जाकर के। Ashwini Maurya good morning, Megh Singh ji good morning, Jatin Kumar ji Ram Ram. Adesh Verma sir app भी डाउनलोड कर लिया है फिर भी ज्वाइन नहीं हो रहा हूँ। अच्छा, आज फिर भी ज्वाइन नहीं हो सकते क्योंकि ज्वाइन मुझे ही करना होगा। आप अपना नाम पता व्हाट्सएप लिख करके मुझे भेज दीजिए, मैं आपको यहाँ से ऐड कर दूंगा, आप ज्वाइन हो जाएंगे, क्योंकि ऐड यहीं से करना होगा आपका जो है online स्टडी के लिए Sai Excellent Coaching के ग्रुप में। E learning classes good morning, Neetu Rani good morning, Vipin Kumar ji good morning, Ram Khiladi Yadav good morning, Sanjeev Yadav ji good morning, Girish Kumar ji good morning, Ravi Kumar Rana नमस्ते, Guddu Singh ji good morning, Bhagat Singh ji good morning sir ji, Vipin भाई विपिन कुमार अच्छा जी, देवेंद्र जी प्रणाम, इंजीनियर इकबाल अली गुड मॉर्निंग। इक्ति पोर्टल एमएचआरडी ने लॉन्च किया, हाँ जी, कलम से क्रांति राम राम, अश्विनी मौर्य। क्राउन स्ट्रक्चर क्या है? क्राउन स्ट्रक्चर क्या है? जैसे आप देखते नहीं, क्राउन का मतलब क्या होता है, जैसे क्राउन होता है तो क्राउन में इधर उधर वो निकले होते हैं, तो उसको क्राउन का मतलब जो आप देखते हो कि जो सिर पर ताज, तो ताज इस तरह से, तो उस पर ऐसे निकले होते हैं, वो ऐसे नहीं होता बिल्कुल टोपी की तरह उस पर निकला होता है। तो ऐसे ही जो आपने देखा होगा कि कोरोना वायरस का जो स्ट्रक्चर है तो उसमें क्या इधर उधर कांटे से निकले हुए हैं, इधर उधर जो है एक डंबल से निकले हुए हैं, तो इस प्रकार का उसका स्ट्रक्चर था, इसको क्राउन स्ट्रक्चर कहा गया था। ठीक है सुनील मौर्य जी, Bilal Khan ji good morning sir, मैंने आपको सेंड कर दिया। Okay Mohammad Shahnawaz good morning. Bhagat Singh ji reasoning की क्लास किस टाइम से करा रहे हैं? रीजनिंग की क्लास आपकी जो हो रही है वो आपके Jail Warder वाले क्लास में हो रही है, तो वो हमारे पोर्टल पर ही हो रही है, क्योंकि यूट्यूब पर आपके जो रीजनिंग थी उस रीजनिंग में एक पार्ट समाप्त हो चुका है। तो बिलाल खान ग्रीक भाषा में ताज को कहते हैं, हाँ जी ठीक है बिल्कुल, तो ताज कहते हैं। और किसी का कोई क्वेश्चन हो बताइए तेजी से। तो आज का जो टॉपिक था आपका वो कोविड नाइनटीन से संबंधित था। तो और किसी का कोई क्वेश्चन हो, Ashwini Maurya okay thank you welcome. किसी का और कोई क्वेश्चन कोविड नाइनटीन से संबंधित हो तुरंत मेरे पास भेजिए, मैं आपके प्रश्न का उत्तर दूंगा। कंपटीशन के लेवल पर मैं आपको ये सारी चीज बता चुका हूं, ठीक है ना। तो और कोई किसी का क्वेश्चन हो बताइए। भारत में जनता कर्फ्यू किस दिन लागू हुआ था? तो 22 मार्च को लागू हुआ था। भारत में कितने लॉकडाउन लगे थे? तो लॉकडाउन 4 लगे थे। लॉकडाउन फर्स्ट 21 दिन का लगा था, लॉकडाउन सेकंड 18 दिन का लगा था। तो इस तरह से भी आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे आपने देखा जब भारत में नोटबंदी हुई थी तो कितनी बार क्वेश्चन आया, भारत में नोटबंदी किस दिन को हुई थी, भारत में नोटबंदी कितनी कितने तारीख को हुई थी, भारत में नोटबंदी कितने बजे हुई थी। तो इस तरह से क्वेश्चन ये आए थे। तो ऐसे ही जनरल नॉलेज के जो क्वेश्चन रोजाना आपको मिल रहे हैं, आप एक अपना एक पेज बना लीजिए, उस पेज पर ये आज के नोट्स और बाकी कोरोना वायरस से संबंधित जो भी स्टैंडर्ड क्वेश्चन आपको जब भी प्राप्त हो उसको लिख लीजिए। मेरा दावा है कि आने वाले 2 वर्षों तक प्रत्येक कंपटीशन में कोविड नाइनटीन से संबंधित क्वेश्चन अवश्य आता रहेगा। तो चलिएगा, ओके। तो ये था आपका क्लास कब शुरू होगी ऑफलाइन। तो ऑफलाइन का तो अभी नहीं पता, ऑफलाइन तो जुलाई के बाद ही होगी। और ऑफलाइन क्लास अभी ना हम अपने आप को खतरे में डाल सकते ना आपको खतरे में डालेंगे। हम आपसे यही कहेंगे जान है तो जहान है, अर्थात पहले अपने शरीर को स्वस्थ रखो। और हम सब परिस्थिति के गुलाम होते हैं, अर्थात हमें सबको परिस्थिति के अनुसार निर्णय लेने होते हैं। मतलब हम आज लोग उस धार पर बैठे हैं कि गंगा नहाने गए हैं और गंगा में आ गई है बाढ़। अब बाढ़ वाली गंगा में कैसे नहाओगे? तो कैसे नहाएंगे बाढ़ वाली गंगा में? किनारे पर दूर से डरते हुए अपने आप को भिगोते हुए नहाकर चले आएंगे। तो ऐसे ही हमको पढ़ना भी है, क्योंकि सरकार अपना काम नहीं छोड़ेगी। आपने देखा कि सरकार का अपनी व्यवस्था होती है। सुन लीजिए जितने लोग लाइव हैं, मैं आपको बता दूं कि सरकार सरकार है। कल आप मुख्यमंत्री बनोगे, कल आप प्रधानमंत्री बनोगे, तो आप अपने फायदे को अपने हिसाब से सोचोगे। सरकार को जरूरत पड़ी पैसे की, सरकार ने शराब के ठेके भी खोल दिए, और जरूरत पड़ेगी कल को सरकार को अपनी सरकार बचाने की, तो आपको विज्ञापन भी निकलेगा, और विज्ञापन के बाद आपका पेपर भी लिया जाएगा, और पेपर लेने के बाद रिजल्ट भी दिया जाएगा, और रिजल्ट के बाद नौकरी भी दी जाएगी। और क्यों? क्योंकि सरकार को अपनी सरकार बचानी है। तो सरकार बचानी है तो जनता में क्या कहना है कि भैया मुझे वोट दो, तो मुझे वोट देने के लिए सरकार को आपको विज्ञापन भी देना होगा और पेपर भी कराएंगे। आप देखिए, उदाहरण देखिए, यही का नहीं, अभी आपने देखा उनहत्तर हजार की भर्ती के लिए सरकार ने कहा कि साहब काउंसलिंग होगी। लड़का बेचारा संभल डिस्ट्रिक्ट इलाहाबाद से चला आ रहा है मोटरसाइकिल से 400-500 किलोमीटर कार करके कोई कहीं, और काउंसलिंग कैंसिल हुई। तो सरकार अपना काम नहीं छोड़ेगी, जान आपको जोखिम में डालनी है, क्योंकि जीवित आपको रहना है, नौकरी आपको प्राप्त करनी है। इसलिए घर बैठे online अच्छे से पढ़ो, मैं आपका साथ दूंगा।
आपको online पढ़ाऊंगा। जो समस्या आए, मेरा व्हाट्सएप नंबर सबके पास है, अरे तमाम ग्रुप हैं, तो क्वेश्चन आंसर भेजो, करो, आंसर लो, अपना आपको स्वार्थी बन जाओ, स्वार्थ सिद्ध करो। कहां से अपने आप, मैं कहता हूं ना आपसे कि topic wise deeply systematic study करो, कंप्लीट हो जाएगी। तो जब तक आप topic wise deeply complete study नहीं करेंगे मजा नहीं आएगा। तो कोई भी टॉपिक का कहीं भी कोई क्वेश्चन हो, समझ नहीं आ रहा है, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर, हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर, यूट्यूब ग्रुप पर, जहां भी है आप उसको भेजिएगा। और फिर भी नहीं आए तो आप उसका स्क्रीनशॉट लेकर मेरे व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप कर दीजिए, मैं आपको प्रश्न का उत्तर दूंगा, चाहे कहीं से खोज के लाना पड़े। हाँ, क्योंकि दिन भर में 5000 व्हाट्सएप और मैसेज आते हैं टेलीग्राम पर, तो इसलिए समस्या है कि हो सकता है कि आपका जो देख पाया और उत्तर नहीं दे पाया, नहीं देख पाया, तो उसको दोबारा भेज दीजिए, 4-6 घंटे बाद या दूसरे दिन उत्तर मिलेगा आपको, अवश्य मिलेगा। चलिएगा तो देखिए, अब देखते हैं हम कि अब आपकी बात करता हूं कि और किस किस ने भेजा है हमें question. UP police online coaching प्रणाम, सदैव प्रसन्न, engineer Iqbal Ali, top parents of, अच्छा जी, और Bilal Khan, okay sir, Anita good morning, Rohit Chaudhary, Covid nineteen किस चीज से फैलता है? तो किस चीज से फैलता है? मान लो मुझे खांसी है, मैं आपके सामने खांसा, वायरस है, हवा में घूमेगा, खाने से नहीं, जिस चीज पर होगा, तो कोविड नाइनटीन वायरस शरीर के अंदर पहुंचेगा तभी प्रॉब्लम पैदा करेगा। अब शरीर के अंदर पहुंचेगा कैसे? तो पहुंचने के हमारे पास कितने रास्ते हैं? केवल वायरस को पहुंचने के हमारे शरीर के अंदर जो रास्ते होते हैं वो भी जो हवा में रहते हैं। तो बॉडी के अंदर हवा कहां से जाती है ये बताइए? तो बॉडी के अंदर हवा दो जगह से जाती है, मुंह से, नाक से। अगर मान लीजिए किसी के हाथ पर वायरस है तो हाथ पर उसके वायरस है, तो जब तक वो इस उंगली को यहां नहीं लगाएगा, सांस नहीं लेगा, जब तक वायरस यहां है मुंह पे नहीं लगाएगा, सांस नहीं लेगा, तो तब तक ये वायरस वहां नहीं पहुंचेगा। अब मान लीजिए वायरस आपकी उंगली में है और वायरस आपकी उंगली में है, अब आपने इस उंगली से क्या किया, समोसा उठाया, खा लिया, समोसे के साथ चिपक करके वायरस अंदर चला गया, तो फिर वायरस अंदर चला जाएगा। तो वायरस कैसे फैलता है? हवा में है। मान लीजिए अभी सपोज क्या है कि आप ऐसा नहीं, देखिए कितना एक तरीका आपको समझा रहा हूं, समझिए इसको। जैसे अभी एक कोई कोविड नाइनटीन से ग्रसित व्यक्ति जो है वो आपके घर के सामने से निकल गया और आपके घर के सामने से निकल गया और वो वहां पर छींक गया, उसके निकलने के तुरंत अगले मिनट आप घर से बाहर आए, वो तो चला गया, पचास मीटर दूर पहुंच गया एक मिनट में, अगले मिनट, लेकिन छींका तो वहां था, तो वहां पर वायरस हवा में तैर रहा होगा कम से कम दो मीटर। और अब वो आप अपने घर से रोड पर आए और रोड पर आने के बाद आपने भी उसी रोड पर सांस ली, चला जाएगा, पता ही नहीं लगेगा। तो अब समझ में आ गया कितना बड़ा खतरा होता है। चलिएगा, चीन में अभी एक नया वायरस सुअर में पाया गया है, सारे सुअरों को इंजेक्शन लगाया जा रहा है चीन के अंदर परसों रात से। चलिएगा, अगली बात शुरू करता हूं।
तो चलिए और किसका क्वेश्चन है, तो आपने कहा कैसे फैलता है, मैंने इसका उत्तर दे दिया गया किस चीज से फैलता है। Satish Sharma good morning, Awadhesh Kumar ji good morning, Upendra Kumar ji good morning, Bilal Khan क्या कहते हैं, अभी तक इसका कोई पता नहीं चला है, लेकिन वैज्ञानिकों का मानना है कि चमगादड़ इसका वाहक हो सकता है। हाँ, चमगादड़ को मान लिया गया है, डब्ल्यू एच ओ ने भी चमगादड़ को बोल दिया है। आदेश वर्मा राइट सर, में कोविड नाइन्टीन सबसे पहले किसे हुआ भारत में, ये तो देखना पड़ेगा। दानिश फातिमा के आदेश कुमार राइट गुरुजी। सुरेंद्र शर्मा क्या कहते हैं, कोरोना वायरस का नाम किस भाषा से उत्पन्न हुआ, तो लैटिन भाषा से उत्पन्न हुआ, बता दिया मैंने। ये नाम और उत्पत्ति ये दोनों बता दी, आप वीडियो को दोबारा से देख लेंगे। मैंने सारी चर्चा पहले नाम पर ही सारी चर्चा की थी, कैसे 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 इसका नाम रखा गया, फिर उत्पत्ति कैसे कैसे हुई, उन्नीस सौ साठ में पहली बार पता लगा, जानकारी इसके बारे में मैंने दसियों जानकारी आपको दे दी जो क्वेश्चन आते हैं, और उसके बाद मोबाइल ऐप आपको बता दिए जो मोबाइल ऐप बनाए गए हैं। तो चलिएगा, नेहा शर्मा राधे राधे, बॉबी सागर ओके। तो कोरोना वायरस का मरीज सबसे पहले महाराष्ट्र में मिला था, उत्तर प्रदेश के अंदर महाराष्ट्र में ही मिला था शायद। तो अश्विनी मौर्य केरल में कह रहे हैं, केरल हो सकता है लेकिन महाराष्ट्र है इसका उत्तर शायद। चलिएगा, बाकी देख के बता दूंगा, कोई भी क्वेश्चन current affairs में उठा दूंगा एक आध बार आपको, जनरल नॉलेज के क्वेश्चन में उठा दूंगा शाम को, ठीक है ना। दो सेशन तो जरूर अटेंड किया कीजिए एक्सीलेंट की, एक तो सुबह आठ बजे से नौ बजे तक ही current affairs का, और दूसरा सेशन शाम को सात बजे से साढ़े आठ बजे तक जी के लाइव टेस्ट का। ये दो सेशन बहुत ही विश्लेषणात्मक है आपकी लाइफ के लिए, और इन दोनों सेशन में मैं आपको पर्सनल लाइफ के भी, आपके अपने जीवन जीने के भी कुछ ना कुछ टिप्स देता ही रहता हूँ। तो ये दो सेशन आपकी अपनी व्यक्तिगत, आपके अपनी सोशल, आपके अपने इकोनॉमिक लाइफ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए, और किसी का कोई क्वेश्चन हो जल्दी बताइए तेजी से। कोई भी क्वेश्चन कोरोना वायरस से संबंधित, आज का टॉपिक आपका कोविड नाइनटीन है, चार जानकारियां मैं आपको दे चुका हूं। तो कैसे इसमें मर्स और सर्स प्रकार की बीमारियां होती हैं, तो फिर आपके जो भी क्वेश्चन कंपटीशन में कोविड नाइनटीन से बन सकते हैं वो सारी चीजें, नाम, उत्पत्ति और इसके बारे में बहुत सारी जानकारी, मोबाइल ऐप, चार चीजें आपको बता दी मैंने, ठीक है ना। तो और किसी का कोई क्वेश्चन हो तेजी से वो क्वेश्चन मेरे पास भेजिए। किसी का कोई भी क्वेश्चन अभी मेरे पास बिलाल खान का उत्तर बस केवल है, अश्विनी मौर्य केरल में। तो आठ पचास तक के मेरे पास जो लिखे हुए हैं वो आ रहे हैं। और बताइएगा, और किसी का कोई क्वेश्चन जो हो तेजी से भेजिएगा। किसी का कोई क्वेश्चन यदि अभी इससे संबंधित देखते हैं। ये केरल में मेडिकल की केरल में मेडिकल की पढ़ाई करने वाली बीस साल की लड़की पहली मरीज है जिसका नाम राफिया है। अच्छा जी, चलिए ठीक है, इन्होंने उत्तर दे दिया। तो केरल है, और बाकी लोग सुन लीजिएगा कि केरल में राफिया नाम की लड़की को मेडिकल कॉलेज की मेडिकल की पढ़ाई करने वाली केरल में राफिया नामक लड़की को सर्वप्रथम भारत में पहली कोविड नाइन्टीन की मरीज थी। चलिएगा, राज हमें बीस ईयर की स्टूडेंट जो वुहान चाइना में स्टडी करती थी। अच्छा जी, चलिए ठीक है। दानिश महात्मा सर हिस्ट्री हिंदी भी आप जैसा डीप कहीं नहीं पढ़ी है। चलिए थैंक यू. और देखिए जी बॉबी सागर, यस सर। और किसी का कोई क्वेश्चन हो तेजी से भेजिएगा।
तो कोविड नाइन्टीन से संबंधित क्वेश्चंस आपको पता लग ही रहे हैं, बाकी ऐसे ही पता लगता है, ज्ञान से ज्ञान उत्पन्न होता है। तो जब आप ज्ञान के संपर्क में रहोगे, आपको पता है कि ज्ञानवान बनाने के लिए हमारे जीवन के अंदर वातावरण का बहुत बड़ा महत्व होता है कि हमें कौन लोग हमारे वातावरण में आते हैं, जो हमारे संपर्क में आते हैं। तो इसीलिए कहा जाता है कि आप देखिए बौद्ध धर्म में क्या कहा गया, सम्यक समाधि। सम्यक समाधि का मतलब क्या है कि आपको ज्ञानवान होना है तो सम्यक यानी सही, समाधि यानी संगत, सही संगत में रहना ही पड़ेगा। भारत हरिश्चंद्र ने भी कहा था आप जैसी संगत में रहते हो वैसा आप पर असर होता है। और हम जो कुछ भी हैं वो पैंसठ परसेंट अपने माँ बाप की देन है और पैंतीस परसेंट पांच लोगों की देन है। किन किन की? तो पैंतीस परसेंट परिवार की देन, समाज की देन, मित्रों की देन, शिक्षकों की देन और हमारे मोहल्ले, शहर, कर्मचारी स्थल की देन जहां हम काम करते हैं। इन पांच लोगों की देन हम पर पैंतीस परसेंट पड़ती है और हम इन पांच लोगों से जीवन पर्यंत प्रभावित होते हैं। चलिएगा, और किसी का क्वेश्चन? इंजीनियर इकबाल इस केरल ही सही है, बिल्कुल मैंने आपकी बात को कह दी, मुझे याद आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। तो केरल महाराष्ट्र की दिक्कत थी, तो चलिए देखते हैं साहब। इंजीनियर इकबाल अली केरल में मेडिकल की पढ़ाई करने वाली बीस साल की लड़की पहली मरीज जिसका नाम राफिया। और किसी का कोई क्वेश्चन तेजी से भेजिए मेरे साथ। देखिए आज से एक जुलाई से जो हमारा सेशन चल रहा है, एक जुलाई से आपको मैंने कम्युनिटी पर डाल दिया है। आज का एक जुलाई से आठ से नौ आपका current affairs, नौ बजे से दस बजे तक सीटेट का बैच जो हमारे online study Sai excellent coaching पर है, पेड है, उसकी फीस हमने केवल पांच सौ रुपए रखी है। चाइल्ड पेडागोजी का टोटल कंप्लीट कराएंगे क्योंकि सी tet में नब्बे नंबर की पेडागोजी आएगी। बता दीजिए आप अपने आप को, अपने मित्रों को, मित्रों के मित्रों को, रिश्तेदारों को, मित्रों को, मित्रों के रिश्तेदारों को, तो नब्बे नंबर की पेडागोजी कंप्लीट कराऊंगा केवल पांच सौ रुपए में। उसके लिए मुझे फोन करना होगा, व्हाट्सएप मैसेज करना होगा, आपको अपने ग्रुप में जोड़ दूंगा। तो वो लाइव क्लास केवल आपको online study Sai excellent coaching पर ही दिखेगी। उसमें चैप्टर टेस्ट की व्यवस्था की गई है, जो चैप्टर सिखा दूंगा उस चैप्टर का टेस्ट दूंगा, गत वर्षों के प्रश्न दूंगा, उनको पूछूंगा, बाकायदा आपके उत्तर देने होंगे आपको, वो सारी व्यवस्थाएं उसमें कर दी गई हैं। और इसके बाद आपका दस बीस से ग्यारह बजे तक हिस्ट्री का सेशन इसी चैनल पर लगेगा, यूट्यूब पर निःशुल्क होगा। और उसके बाद ग्यारह बजे से एक बजे तक का सेशन Jail Warder, यूपीपी, Lekhpal और आपका जो है फायरमैन Jail Warder के लिए वो पेड है, उसका भी पांच सौ रुपये फीस रखा गया। दो घंटे की क्लास है, उसमें आपको कुछ भी पूछना है, बताना है तो वो मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हैं मुझे। और इसके बाद आपका जो बाकी एक से तीन और तीन से पांच बीओ नेट के लिए वो भी आपके online स्टडी पर ही है। और इसके बाद शाम को पांच बजे से छह बजे तक फिर यूट्यूब पर मैथमेटिक्स का आज पहला दिन होगा। आज संख्या पद्धति से मैथमेटिक्स शुरू करूंगा एक से एक तारीख से, इसलिए वो भी बैच अटेंड करें। और इसके बाद शाम को सात से साढ़े आठ बजे तक आपका जीके लाइव टेस्ट चलेगा, वो सेशन अटेंड करना ना भूलें। तो चलिए आज का उत्तर और देखें। क्या सर चाइना ने हमें कोरोना और सीमा विवाद दोनों तरह से परेशान किया है, क्या हमें पाकिस्तान की तरह से चाइना से अपने संबंध तोड़ने चाहिए? ये संबंध टूटने वाले हैं। और आपको बता दिया जाए दो हज़ार बीस इस भारत की पिछले 200 सालों से ज्यादा भयंकर गुजरेगी। तो देखिएगा सर बीओ का क्या पेमेंट है, बीओ के लिए अभी पेमेंट निर्धारित नहीं किया है, आप हमें व्हाट्सएप कर दीजिए, हम बता देंगे। तो चलिए इसी के साथ आज का ये सेशन हम समाप्त करते हैं। जिन लोगों को जिस ग्रुप में जुड़ना है तेजी से व्हाट्सएप करते रहिए। इस कम्युनिटी में आपको विभिन्न प्रकार के टेलीग्राम लिंक ये सब दिए हुए हैं, और फिर भी किसी प्रकार का टाइम टेबल या लिंक प्राप्त करना है तो आप तुरंत हमारे इस फोन नंबर पर nine seven five eight double seven one nine seven one पर कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। Nine seven five eight double seven one nine seven one. आप देखिएगा कि इस समय मैं इस लॉकडाउन में आपको चार तरह से हाजिर हूं। इस समय मैं क्या कर रहा हूं कि अपने 24 घंटे मैं कैसे बिता रहा हूं, ये भी आपको बता दूं कि मैं इस समय अपने 24 घंटे के लिए किस तरह से काम कर रहा हूं। तो आपको बता दूं कि एक हमारा तनाव मुक्त संसार की स्थापना मैंने की है सेकंड लॉकडाउन में। इसके लिए लोग मेरे पास मैसेज भी करते हैं और पहले से अपॉइंटमेंट लेते हैं। तो जो लोग जिस प्रकार के डिप्रेशन में हैं, जिस प्रकार की टेंशन में हैं, उनकी टेंशन, उनकी डिप्रेशन दूर करने का काम मैंने शुरू कर दिया है। दूसरा काम मैं करता हूं आपका आईक्यू टेस्ट और कैरियर काउंसलिंग। तो कैरियर काउंसलिंग और आईक्यू टेस्ट के लिए मैंने व्यवस्था शुरू कर दी है। इसके लिए ऑफिस आ रहे हैं लोग लगातार और फोन से भी ये सारे काम हो रहे हैं। तो आपको, क्योंकि आप नहीं जानते कौन सी नौकरी आपके काबिल है, आप नहीं जानते कौन सा किताब आपके काबिल है, आप नहीं जानते, हम नहीं जानते कि क्या हमारे काबिल है, क्योंकि ना हर चीज हमारे काबिल है, ना हम हर एक के काबिल है। जहां दोनों की ट्यूनिंग बन जाती है वहीं प्रगति का पथ उन्नत हो जाता है। तो पहला काम ये कर रहा हूं मैं, दूसरा काम ये कर रहा हूं, तीसरा काम आप देखते हैं मैं online स्टडी पर आप लोगों को बीओ यानी खंड शिक्षा अधिकारी, यूजीसी नेट और इन सब की तैयारी लगातार करा रहा हूं, आपका Jail Warder. और चौथा, आपको चार घंटे रोजाना, चार क्या करीब साढ़े चार पांच घंटे हो जाते हैं, तो चार घंटे आपको मुफ्त में YouTube channel पर भी उपलब्ध हूं। तो आप YouTube channel वाली जो मुफ्त में आप सारी जानकारी इकट्ठी करना चाहते हैं वो YouTube channel के सेशन को जरूर अटेंड किया करें। सुबह आठ बजे से नौ बजे तक आपका current affairs और दस बीस से ग्यारह तक हिस्ट्री, और शाम को पांच से छह मैथ और शाम को सात से साढ़े आठ बजे तक आपका जनरल नॉलेज का लाइव टेस्ट। इसी के साथ ये सेशन एंड करता हूं। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।